आज मैं बनाने जा रही हूँ kala jamun और आज मैं आपको परफेक्ट kala jamun बनाने का तरीका बताऊंगी। तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं पायल, आपका मेरे चैनल cook_with_payal में बहुत बहुत स्वागत है।
तो सबसे पहले हम इंस्टेंट खोआ बनाएंगे। तो ये मैंने एक पैन को गर्म कर लिया है। फिर हम इसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून ghee और फिर हम इसमें डालेंगे 1/2 कप फुल क्रीम दूध। आप फुल क्रीम दूध नहीं ले रहे हैं तो दूध के साथ आप 1/4 कप फ्रेश क्रीम या मलाई भी ले सकते हैं। और फिर हम इसमें 1 कप milk powder डाल देंगे और इसे हम अच्छी तरह से इसमें मिला देंगे। गैस के फ्लेम को हमें लो टू मीडियम पे रखना है और इसे हम अच्छी तरह से चला लेंगे। इसमें लम्स नहीं पड़ने चाहिए, तो लम्स को स्पैचुला से दबाते हुए हम इसे मिला देंगे। तो अभी ये थोड़ी देर में थिक होने लगेगी। तो ये देखिए, इससे थोड़ा हमें और थिक करना है। तो ये देखिए, ये अच्छी तरह से थिक हो गई है। अब हम गैस को ऑफ करके इसे एक बाउल पर निकाल लेते हैं। तो ये हमने एक बाउल पर निकाल लिया है और अब हम इसमें 1/2 कप मैश किया हुआ पनीर डाल देंगे और इसे हम खोआ के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे 1/4 कप मैदा और 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा डालेंगे और इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। इसमें हमें पानी का यूज़ नहीं करना है। और ये देखिए, ये एक सॉफ्ट डो तैयार हो गया है। अब हम इसमें से थोड़ा सा डो निकाल लेंगे स्टफिंग के लिए। तो इस स्टफिंग में हम डालेंगे 1 टेबलस्पून 6 से 7 kaju को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर डाला है। और फिर हम इसमें एक चुटकी food colour डालेंगे। ये मैंने ऑरेंज कलर लिया है ताकि स्टफिंग में अच्छा कलर आ जाए। और इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो इसे हमने अच्छी तरह से मिला दिया है और ये हमारी स्टफिंग रेडी है। अब हम इसके छोटे छोटे बॉल्स तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, इसी तरह से हमें सारे बॉल्स तैयार कर लेने हैं इसके। तो ये देखिए, हमने सारे बॉल्स तैयार कर लिए हैं। अब हम बाकी बचा डो ले लेंगे, उसमें से थोड़ा सा लोई निकाल लेंगे।
और इसमें हम इस स्टफिंग को भर देंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें इसे भर लेना है और इसे हम अच्छी तरह से बंद कर लेंगे। और दोनों हाथों से, हल्के हाथों से हम इसे गोल घुमाते हुए एक चिकना बॉल तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमें एकदम चिकना बॉल तैयार कर लेना है। इसमें क्रैक्स नहीं होने चाहिए, नहीं तो ये फ्राई करते वक्त फट भी सकते हैं। तो ये देखिए, हम दूसरा भी तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से हमें बना लेना है और हमें दोनों हाथों से इसे अच्छी तरह से चिकना कर लेना है। तो ये देखिए, इस तरह से हमें सारे बॉल्स तैयार कर लेने हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो ये मैंने तेल को पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था और ये अभी हल्का गर्म हो गई है। अब हम इसमें एक एक करके सारे बॉल्स इसमें डाल देंगे और गैस के फ्लेम को हमने लो टू मीडियम पे रखा हुआ है और इसे हम इस तरह से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। तो इसे हमें एकदम ब्लैक कलर में फ्राई कर लेना है। तो इसी तरह से हमें चलाते हुए इसे फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए, अभी हल्का ब्राउन कलर का हो गया है, इससे भी डार्क हमें करना है। तो ये देखिए, इस तरह का हमें एकदम डार्क कलर कर लेना है इसका और इसे हम टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। तो अब हम चाशनी तैयार करेंगे। तो ये मैंने एक पैन ले लिया है और उसमें हम डालेंगे 1 कप चीनी और उसी कप से 1 कप पानी लेंगे। तो जितना हमने चीनी लिया है उतना ही हमें पानी भी लेना है और गैस को मीडियम फ्लेम पर ऑन कर देंगे और इसे हम अच्छी तरह से चलाते हुए उबाल लेंगे। तो जैसे ही इसमें एक उबाल आ जाए, इसमें हम 2 छोटी ilaichi को कूट कर डाल देंगे और इसे हमें 5 से 6 मिनट तक अच्छी तरह से उबाल लेना है। और इसे हमें तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, बस हाथों पर लेने पर ये हल्का चिपचिपा सा लगने लगे तो हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हम हल्का ठंडा कर लेंगे, यानी कि इसे हमें हल्का गुनगुना रखना है। और इसमें हम एक एक करके सारे kala jamun डाल देंगे और इसे हम ढककर 4 घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अच्छी तरह से चाशनी को अब्जॉर्ब कर ले।
तो 4 घंटे हो गए हैं और ये हमारी kala jamun अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसे एक बोल पर निकाल लेंगे और ये देखिए मैं आपको इसे काट कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी बनती है।
आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना कर सकें। Thank you.